2024 का लोकसभा का चुनाव आने वाला है। ऐसे में ये राजनीतिक पार्टी और इनके बाकी जुड़े हुए संगठन देश में और भी कई जगह दंगे करा सकते हैं। हिंदू मुसलमान करवाकर पोलराइज करना चाहते हैं। दंगों का असर पूरे भारत को बर्बाद कर देगा। और किसी भी कीमत पर अपने बच्चों को ऐसे जुलूसों में ना जाने दें, अपने बच्चों का दंगों में इस्तेमाल ना होने दें, क्योंकि वो जो बड़े बड़े राजनीतिक पार्टी के बड़े नेता हैं, बड़े उद्योगपति हैं, उनके बच्चे दंगों में नहीं जाते। जिनके घरों में मंदिर का चढ़ावा जाता है, उनके बच्चे भी दंगों में नहीं जाते। साथियों, सबसे पहले तो मैं समस्त देशवासियों से निवेदन करता हूँ कि आप सब लोग शांति बनाए रखने में सहयोग करें, क्योंकि भारत में जो भी कुछ चल रहा है, चाहे वो मणिपुर हो, चाहे वो हरियाणा का नूह हो, या आसपास के बाकी ज़िले हों, या कोई दूसरा राज्य हो, पूरे देश के अंदर सभी जाति धर्म के लोग साथ मिलकर शांति से रहना चाहते हैं। लेकिन कुछ लोग जो सत्ता में हैं, जो सत्ता में रहते हुए कुछ करके नहीं दिखा पाए, जो ना तो महँगाई कम कर पाए, ना लोगों को रोजगार दे पाए, और ना ही कोई बड़े पैमाने पे विकास कर पाए, ना वो ब्लैक मनी वापस ला पाए। लोगों की ज़िंदगी में उन्होंने पूरी तरीके से भूचाल मचा दिया। लोग के रोजगार छीन रहे हैं, फैक्ट्रियाँ बंद हो रही हैं। ऐसे में वो ताकतें जो सत्ता में हैं, जो परफॉर्मेंस के दम पर वोट नहीं मांग सकती, वो हिंदू मुसलमान करवाना चाहती हैं, वो धर्म के नाम पर लगातार उन्माद कर रही हैं। ऐसे में पहले तो मैं देशवासियों से कहूँगा कि शांति बनाए रखने में सहयोग करें और ऐसी राजनीतिक पार्टी और उनके संगठन के लोगों से, उनके नेताओं से और ऐसे संगठनों से जो लोग आए दिन धार्मिक जुलूस निकालते हैं, आए दिन लोगों को भड़काते हैं, मणिपुर का दंगा हो, चाहे हरियाणा के नूह का दंगा हो, या दिल्ली के अंदर 2020 में उत्तर पूर्वी जिले में जो दंगा हुआ, अगर ईमानदारी से निष्पक्ष जाँच हो जाए तो यह बात स्पष्ट हो जाएगी कि कौन सी वो राजनीतिक पार्टी है जो दंगों के पीछे है, कौन वो राजनीतिक पार्टी है जो परफॉर्मेंस के दम पर वोट नहीं मांग सकती, कौन सी वो राजनीतिक पार्टी है जिसके, जिसका सब कुछ पूरी राजनीति दंगों के ऊपर चलती है, नफरत के ऊपर चलती है। अभी 2024 नजदीक है, 2024 का लोकसभा का चुनाव आने वाला है। ऐसे में ये राजनीतिक पार्टी और इनके बाकी जुड़े हुए संगठन देश में और भी कई जगह दंगे करा सकते हैं।
मेरा आपसे निवेदन है, नजर रखिए, अपने बच्चों को ऐसे धार्मिक जुलूसों में जाने से रोकिए, अपने बच्चों का दंगों के लिए इस्तेमाल मत होने दीजिए। क्योंकि जब दंगे होते हैं, जब आग लगती है, तो वो किसी को, धर्म को नहीं पहचानती। जब आग लगती है तो आग के चपेट में जो आता है वही जल जाता है। तो कुछ लोग हैं जो देश में अशांति बनाना चाहते हैं, जो 2024 के चुनाव के मद्देनजर हिंदू मुसलमान करवाकर पोलराइज करना चाहते हैं। यानी क्या केवल वोट पाना ही सब कुछ है? क्या आप काम के आधार पर वोट नहीं मांग सकते? क्या नफरत से देश आगे बढ़ेगा? जिस तरह जहां जहां नफरत बढ़ती है, दंगे होते हैं, वहीं वहीं विकास ठप हो जाता है। और जो हम हमारे देश के प्रधानमंत्री और राज्यों के मुख्यमंत्री जो बड़े बड़े उद्योगपतियों को भारत में आमंत्रित आमंत्रित कर रहे हैं कि वो आए और आकर में भारत में इन्वेस्टमेंट करें, अगर इस तरह दंगे होंगे, अशांति होगी, तो क्यों तो क्या कोई भी अकलबंद उद्योगपति दुनिया का भारत में आकर इन्वेस्टमेंट करेगा? सोच लीजिए जरा ठंडे दिमाग से, दंगों का असर पूरे भारत को बर्बाद कर देगा। नफरत से, जो नफरत की आग कुछ लोग लगा रहे हैं, कुछ राजनेता लगा रहे हैं, ये पूरे देश को जलाकर राख कर देगी। इसलिए मेरा आपसे निवेदन है, जो लोग भारत से प्यार करते हैं वो भारत के संविधान की रक्षा के लिए, भारत के लोकतंत्र की रक्षा के लिए एकजुट हों, शांति बनाए रखने में सहयोग करें और किसी भी कीमत पर अपने बच्चों को ऐसे जुलूसों में ना जाने दें, अपने बच्चों का दंगों में इस्तेमाल ना होने दें। क्योंकि वो जो बड़े बड़े राजनीतिक पार्टी के बड़े नेता हैं, बड़े उद्योगपति हैं, उनके बच्चे दंगों में नहीं जाते। जिनके घरों में मंदिर का चढ़ावा जाता है, उनके बच्चे भी दंगों में नहीं जाते। जिनके बच्चे दंगों में जाते हैं वो ही जेल जाते हैं, वो ही मरते हैं और बर्बाद होते हैं। इसलिए अपने बच्चों को रोकिए। मेरा आपसे हाथ जोड़ के निवेदन है, इस भारत को बचा लीजिए, इस भारत के संविधान को बचा लीजिए, भारत के लोकतंत्र को बचा लीजिए। ऐसी राजनीतिक पार्टी और ऐसे सामाजिक संगठन या धार्मिक संगठन किसी काम के नहीं है, वो देश के दुश्मन है जो देश में नफरत फैलाने में लगे हैं। मैं कई वीडियो देख रहा हूँ जिसमें देख, देखने से लगता है जैसे कनॉट प्लेस के अंदर बनाई गई हैं। कुछ लोग हैं लगता है जैसे वहीं घूमते रहते हैं और वो केवल हिंदू मुसलमान करते हैं, केवल देश में नफरत पैदा करने के जिनको पैदा किया गया है। आए दिन वो भड़काऊ भाषण देते हैं, वीडियोस डालते हैं, वायरल करते हैं। सर्वोच्च न्यायालय का वो जजमेंट कहाँ गया जिसमें भड़काऊ भाषण देने वाले लोगों की भावनाओं से खेलने वाले लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके जेल में डालने की बात थी। तो फिर खुलेआम ये लोग धमकी दे रहे हैं और गिरफ्तार नहीं हो रहे, पुलिस क्या कर रही है? और वो भी भारत की राजधानी में ऐसी जगह पर खुलेआम वो लोग धमकी देकर वीडियो बनाकर डाल रहे हैं। इसको रोकिए, कार्रवाई कीजिए इन पर।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुँचाने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।